Assalamualaikum, Welcome to Mathematics with Kodernics इस lecture बे हम देखेंगे कि Augmentation Matrix कौन सा Matrix होता है An Augmentation Matrix is a Matrix that is obtained by appending columns of two given matrices वो Matrix Augmentation Matrix क्या लाता है जो के दो Matrix के जो Columns है उनको append करने से हासिल होता है Append करना क्या होता है? शामिल करना, एक matrix के columns में दूसरे matrix के columns को शामिल करना appending of two matrices कहलाता है तो appending करने से जो हमें matrix आसल होगा उसको हम augmentation matrix बोलते हैं इसकी example देखें, तो A मेरे पास एक matrix है 1, 2, 3, 4 इसकी entries है, B एक matrix है 4, 7 इसकी entries है, augmentation matrix को denote करते है A और vertical line लगा के, B के साथ equals to, ये किस तरी के से हैगा matrix A की entries, 1, 2, 3, and 4 उसके बाद या हम इसमें vertical lines लगा सकते हैं या हम दो dots लगा सकते हैं, एक entry के आगे same time पे हम दोनों चीज़ें यूज़ कर सकते हैं एक time पे हम एक जो technique है या एक जो sign है वो use कर सकते हैं हम vertical lines लगा लें, तो भी ठीक है अगर vertical lines नहीं लगानी, तो हम इस तरी के से दो-दो dots लगा के लिख सकते हैं इसके बाद ये A के matrix के elements आ गए इसके बाद इधर आ जाएंगे 4 and 7 इस तरी के से भी हम लिख सकते हैं दूसरा, A augmented B is equal to 1, 2, 3, 4, vertical line, 4 and 7 ये हमें बताएगा कि ये हमारा जो matrix है वो augmentation matrix है ये भी यही हमें शो करता है कि ये augmentation matrix है तो हमें क्या पता चला है कि augmentation matrix किस तरीके से हम कर सकते हैं denote vertical line के साथ और इसमें हम दो matrices के जो columns हैं उनको एक उसरियों में append करके लिखते हैं तो वो हमारा augmentation matrix क्यालाता है अब ये हमारा matrix जो है, ये augmentation matrix है ये हमारा augmentation matrix है ये हमारे दो different matrices हैं जी, तो मेरी कौम के नोजवानों इस lecture में हमने देखा है कि augmentation matrix क्या होता है इसको कैसे denote करते हैं और augmentation matrix को लिखते कैसे हैं कोडैनिक्स को सब्सक्राइब करें और ऐसे और lecture जो सुनने के लिए यूट्यूब पर और गूगल पर mathematics with kodैनिक्स सर्च करें अलाने के बाद